हम लो फ्रेंट्स वेलकम टो माइड चानल आज हम जाली वाले बुनाई सीकहेंगे इसके लिए मैंने 27 फंद्य डाली है आप इससे जैकेट में भी डाल सकती है और काड़ीयून में बहुत अब बच्चोंके स्वेटर में भी डाल सकती है इसमें 27 फंद्य डालें 11 फंदों की ह हमारी एक डिजान complete होगी अब हम इसमें डिजान बनाना start करते हैं सबसे पहले हम इसमें 2 फंदे उल्टे बनाएंगे एक दो फंदे पीछे की तरफ गुण करेंगे अब हम 3 फंदे सीधे बनाएंगे एक, दो, तीन, तीन फंदे हमारे सीधे हो गए, अब यहां पर दो फंदे का एक करेंगे, इस तरह से, अब इसमें हम जाली डालेंगे, जाली हम इस तरह से डालेंगे, अब यह एक फंदा हम सीधा बनाएंगे, फिर से हम एक जाली बनाएंगे, और यहां पर इसे सीधा रखे अब फिर से तीन फंदे हम सीधे बनाएंगे यह हमारी एक डियान के फंदे हो गए एक फंदा और बनाएंगे सीधा फिर से हम तीन फंदे सीधे बनाएंगे तीन फंदे आपकर दो का एक करेंगे उपर से इस तरह से जाली बनाएंगे और इससे सीधा करेंगे इसे जाली बनाएंगे एक फंदर बीच में सीधे एक के इस साइड भी जाली बनाएंगे और इस धर भी जाली डालेंगे अब इसे हम इस तरह से तार के भमाएंगे दो का एक करेंगे फिर से हम तीन फंदे सीधे बनाएंगे तीन अब इसे दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे अब उल्टी सलाई हम उल्टी बनाएंगे इस तरह से अब यह हमारा जाली वाला फंद आ गया है इसे हम इस तरह से बनाएंगे इस तरह से इस तरह से मैं उल्टी सलाई कम्प्लीट करके आपको दिखाते हूं हरवार हम उल्टी सलाई को उल्टी बनाएंगे यह उल्टी सलाई मैंने उल्टी उतार लिए और सीधी सलाई हम इस तरह से बनाएंगे दो फंदे हम फिल्टे बनाएंगे, एक ये दो, और यहां पर दो फंदे बनाएंगे सीधे, पहले मैंने तीन फंदे बनाए, अब मैं दूसरे सलाई में दो फंदे बनाऊंगे, और ये दो का एक करेंगे, ये जाली वाला है, इसमें हम जाली बनाएंगे इस तरह से, और यहा और यहां पर एक जाली बनाएंगे इस तरह से दो का एक विचे हम सीधे फंदे बनाएंगे तीन चार पांच यहां पर पांच फंदे होगे सीधे और यह दो का एक करेंगे जाली बनाएंगे इस तरह से बीच में हम तीन फंदे सीधे बनाएंगे तीन फंदे होगे फिर से जाली और यह से हम इस तरह से घुमाएंगे दो का एक करेंगे और यहां पर दो बनाएंगे सीधे दो फंदे होगे अब यहें दो उल्टे इस तरह से उल्टी सलाई में उल्टी बनाकर आपको दिखाते हूं इस तरह से हमारी कुछ डिजाइन इस तरह से आ रहे है और यहाँ पर दो फंदे उल्टे बनाएंगे और यहाँ पर यह सीधे बनाएंगे 4 फंदे सीधे यह तीन फंदे हमारे सीधे हो गए अब यह दो हम गटाएंगे इस तरह से और यह हमारा बीच वाला आप यहाँ पर एक जाली डालेंगे सीधे को हम सीधा बनाएंगे फिर से जाली ऐसे दो को एक जाली वाला और एक ये सीधा वाला दो को दो का एक करेंगे फिर से हम एक दो तीन फंदे सीधे एक फंदा हम और बनाएंगे सीधा फिर से हम तीन फंदे सीधे बनाएंगे फिर तीन फंदे हुगे, दो का एक करेंगे, जाली, सीधा फ़िट से जाली, वैसे इस तरह से भुमाएंगे, दो का एक करेंगे, फिर से तीन फंदे सीधे बनाएंगे, उल्टी सलाई में उल्टी उतार कर आपको दिखाते हूँ, हमारे ये कम्प्लीट हो गए, अब यहाँ पर बनाएंगे हम, अब ये दो फंदे हमारे उल्टे हो गए, फिर से हम सीधे फंदे बनाएंगे, तरह से, अब ये हमारा, ये बीच वाला फंदा है, ये वाला, और ये हाँ पर ये सीधा है, तीन फंदे और सीधे बनाएंगे हम, एक, दो, ये तीन, आब हमारे पास टोटल, दो, चार, छे, आठ, नौ फंदे हो गए, नौ फंदे सीधे बनाने के बाद, और यहाँ पर दो का एक करेंगे, इस तरह से, दो का एक, जाली, और ये हमारा, बीच वाला फंदा हो गए, फिर से जाली, दो कख एक करेंगे इस तरह से अब ये सारे फंदे हम सीधे बनाएंगे दो फंदे वुल्टे बनाएंगे इस तरह से मैं उटी सलाई उतार कर आपको दिखाती हूँ इस तरह से बने उटी सलाई उतार लिए अब यहाँ पर दो फंदे उटे बनाएंगे इस दो फंदे हों गए फिर से हम सीधे बनाएंगे दो पंदे हों ये होगए और यहां पर ये घ्याट आया था अब यहां पर ये दो कए fifteen करेंगे फिर से हम जाली डालेंगे इस तरह से, बीच में हमारे तीन फंदे हो गए, जाली, अब इस वाले फंदे को हम इस तरह से घमाएंगे, और दो का एक करेंगे, फिर से हम एक, दो, तीन, चाथ, पाच, छे, साथ, ये अाठ, ये नॉ, आठ फंदे बनाएंगे फिर से हम चीड़े फंदे बनाएंगे तीन फंदे हो गई चार पांच छे और साथ साथ फंदे सीधे हो गई आठ और यह नो अब हम यह जाली वाले दो फंदे दो को बटाएंगे और यहां पर एक जाली डालेंगे और यह बीच वाला फंदा हमारा सीधा फरी वाला से सीधा उनेंगे और यह जाली डालेंगे और यह दो फंदे हमारे जाली वाले हैं उसे हम ढमाएंगे इस तरह से और यह जाली वाले फंदे को हम दो का एक करेंगे पर से हम सीधे फंदे सीधे बनाएंगे इस तरह से तो फंदे हम पल्टे बनाएंगे एक यह दो तरह से आईए डेजान अल्टी सलाई में उल्टी उतार कर आपको देखाते हूं मैंने उल्टी सलाई उतार लिए और यह हमारी दो डेजान बनके तयार हो गएंगे दो रों तीन इदर बीच में एक फंदा लिया था यह जाली वाला है इस तरह से हम इसकी मेरी वीडियो मेरे समझाने का तरीका फसंद आए तो लाइक लाइक शेयर कमेंट करना